हाय गाइस, सब बच्चों को प्यार भरा नमस्कार। कैसे हैं आप सब? मैं CA rahul garg स्वागत करता हूं आप सब बच्चों का आज के इस सेशन में। 21 डेज चैलेंज के अंतर्गत आज हमारा है day number 7 of the subject FMSM और आज करने वाले हैं एक बहुत ही जबरदस्त चैप्टर की बात भाई, जिसका नाम है कैपिटल बजटिंग, जिसको इन्वेस्टमेंट डिसीजन के नाम से भी जाना जाता है। अक्सर देखा जाता है बच्चे इस चैप्टर का नाम सुनते ही घबराने लगते हैं, लेकिन पुत्र घबराने की कोई गल है नहीं, क्योंकि टी आर जी rahul garg ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਹੈ ਤੇ ਮੈਂ ਇਸ ਲੈਕਚਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੀ ਕਈ ਸਾਰੀ ਦਿੱਕਤਾਂ ਨੂੰ ਸੋਲਵ ਕਰ ਦਿਆਂਗਾ। ठीक है जी, एक बार फिर से वेलकम आप सबका। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को कर दीजिए प्रेस, और सेशन को साथ ही साथ लाइक भी कर दीजिए कि हमें आपकी उपस्थिति का जो है अंदाजा हो जाए। जहां तक बात है नोट्स की, तो आप नोट्स ले सकते हैं पुत्र Telegram चैनल से हमारे। और हम फटाफट से आइए जी, आज का जो सेशन है, मेन जो बातचीत है हमारी, जो नॉलेज है उसको ग्रहण करना पुत्र करते हैं स्टार्ट। हाँ जी, तो as I said we are talking about the chapter capital budgeting in today's session of FMSM, that is day number 7. पहला प्रश्न हमारे सामने एग्जाम में काउंटलेस टाइम पूछा हुआ ये प्रश्न। इट सेज पुत्र given below are the data on a capital project M. तो एक कैपिटल प्रोजेक्ट है जो उसका कुछ डाटा है। कहते हैं जब प्रोजेक्ट हम ले रहे हैं इसमें एनुअल कॉस्ट सेविंग, तो एक तरह से एनुअल कैश इनफ्लो है 60,000 का। 4 साल की लाइफ है प्रोजेक्ट की। I R R internal rate of return 15%, यानी कि प्रोजेक्ट 15% की रिटर्न जनरेट करके आपको देगा। <laughs> प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स 1.064 है, प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स ग्रेटर देन 1 है, इसका मतलब होता है पुत्र आपकी जो present value of cash inflow है that is greater than the present value of cash outflow, यानी कि प्रोजेक्ट का एनपीवी पॉजिटिव है, इसका ये मतलब है। और कहता है जी जो सेल्वेज वैल्यू है वो शून्य है, मतलब स्क्रैप वैल्यू अंत में कुछ नहीं है। कहता जी आपको क्या करना है, you are required to calculate for this project M पुत्र चार चीजें पूछ रहे हैं। cost ऑफ प्रोजेक्ट जो कि बिल्कुल इनिशियल पॉइंट है, क्वेश्चन ने आपको वो बताया ही नहीं। उसके अलावा pay back, cost of capital and NPV, एक एक करते हुए पॉइंट को आगे बढ़ेंगे। और नीचे कुछ डाटा हमें क्वेश्चन ने 15%, 14%, 13% और 12% पर डिस्काउंटिंग, इस डिस्काउंटिंग फैक्टर पर वैल्यूज बताई हुई हैं आपको first year, second year, third year and fourth year की। और यहाँ पर एक टोटल है, टोटल का मतलब है ये क्या चीज दी है जी, this is the annuity factor at this rate percent for the 4 years. अब सवाल उठा, बच्चे कहेंगे सर ये चार हमें क्यों दिए, क्योंकि ये वाली इंफॉर्मेशन अक्सर दी होती है जब आपको आईआरआर निकालना होता है। यहाँ तो आईआरआर गिवन है, लेकिन सबसे बड़ी बात है कि क्वेश्चन में cost ऑफ कैपिटल गिवन नहीं है आपको, जो मेन रेट होता है कैपिटल बजटिंग के डिसीजन को इवेल्युएट करने का, तो वही रेट उसने आपसे पूछा है यहाँ, <clears throat> तो वो हमें इसी टेबल की मदद से उत्तर मिलेगा। सबसे पहले देखते हैं जी स्टार्टिंग पॉइंट क्या हो सकता है। प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स का फॉर्मूला होता है, पीआई का formula PVCI divide by PVCO. ना तो आपके पास पीवीसीआईओ है ना ही पीवीसीआई है, तो आप ये वाला फॉर्मूला लगा नहीं सकते।
आईआरआर का फॉर्मूला होता है the at one where the PVCI is equal to PVCO. आप ये वाला फॉर्मूला डेफिनेटली लगा सकते हैं, क्यों? क्योंकि पीवीसीआई कैसे बनता है, cash inflow per annum multiply by आपका आईआरआर कितना है जो उसने 15% आपको दिया हुआ है, तो 15% पर, और क्योंकि ये सेम है हर साल 60,000 का कैश इनफ्लो आपका, अगर मैं 15% के हिसाब से 2.855 से मल्टीप्लाई कर देता हूं तो मुझे अपना पीवीसीओ मिल जाएगा, क्योंकि आईआरआर पर पीवीसीआई और पीवीसीओ पुत्र दोनों बराबर होते हैं। आइए देखते हैं इस प्रश्न का उत्तर स्टार्ट करते हैं। तो ये आ गया हमारे सामने उत्तर नंबर एक पुत्र, आप देख सकते हैं गिवन है कि आईआरआर जो है वो 15% है और आईआरआर पर पीवीसीआई और पीवीसीओ बराबर होते हैं। तो हम यहाँ कहते हैं पीवीसीआई का formula cash inflow multiply by annuity factor R percent for N, क्योंकि हम आईआरआर पर हैं तो ये आर का मतलब है आईआरआर। तो साठ हजार का इनफ्लो है, पंद्रह परसेंट पर चार साल का एनुइटी फैक्टर बनता है two point eight double five, तो यहाँ से पुत्र आपका ये आ जाता है PVCO that is one lakh seventy one thousand three hundred. तो ये क्वेश्चन का स्टार्टिंग पॉइंट है, अगर ये मिल गया तो आगे की राह आसान है। सेकंड पॉइंट में क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है पे बैक पीरियड, कि कितने समय में आपका पे बैक होगा। तो cost of project divide by annual cash inflow, आपका cost ऑफ प्रोजेक्ट कितना है अभी अभी निकाला जी one lakh seventy one three hundred और एनुअल कैश इनफ्लो गिवन है जी साठ हजार। तो आप जब इसको करेंगे सॉल्व तो आपकी वैल्यू आ जाएगी टू पॉइंट समथिंग, ये आ गया जी आपका one seventy one three hundred divide by पुत्र sixty thousand, two point eight five five है, इसमें से माइनस टू कर दीजिए, मल्टीप्लाई कीजिए ट्वेल्व से, तो आपके आ जाएंगे months two year ten months. अब जो टेन पॉइंट टू सिक्स आया तो पॉइंट वाला सिर्फ देख लीजिए, रह गया पॉइंट टू सिक्स से टेन के अलावा, तो उसको थर्टी से मल्टीप्लाई कीजिए, आपके आ जाएंगे डेज जो कि आ रहे हैं अप्रोक्सीमेटली एट डेज। तो आंसर है जी two year ten month and eight days. तीसरी चीज क्वेश्चन आपसे पूछ रहा था cost ऑफ कैपिटल। हमें पता है पीआई का फॉर्मूला है पीवीसीआई डिवाइड बाय पीवीसीओ, और क्योंकि हमारे पास अब पीवीसीओ है और पीआई भी है, अगर मैं इस फॉर्मूले में भर देता हूं तो क्रॉस मल्टीप्लाई करते हुए मेरे पास पीवीसीआई आ जाता है जी कितना one eight two two six three. Now I have PVCI, I have the PVCO as well as one seventy one three hundred. चलो एनी हाउ ये दोनों चीज तो हमें एनपीवी के वक्त काम आ जाएंगी। क्वेश्चन ने पूछा cost ऑफ कैपिटल, ये कैसे निकालें? बड़ी ही आसान सी बात, पीवीसीआई एक्चुअल में present value of cash inflow कितनी होगी? कैश इनफ्लो तो साठ हजार अमाउंट मल्टीप्लाई बाय जो भी आपका रेट है उस रेट पर चार साल का annuity factor is equal to आपका पीवीसीआई है कितना one eight two two six three. इसमें कंफ्यूज होना, कई बच्चे कहेंगे नहीं यार पीवीसीआई के लिए तो हमने पंद्रह परसेंट लिया था, याद रहे वो हम आईआरआर पर कर रहे थे, वो सिर्फ आईआरआर पर ही ट्रू है। एक्चुअल में वास्तविकता में प्रोजेक्ट का क्या रिटर्न आ रहा है, क्या पीवीसीआई है, उसके लिए आपको यहां देखना पड़ेगा। तो यहां से आप जब क्रॉस आप इसको सॉल्व करेंगे इक्वेशन को, एनुइटी फैक्टर आ जाएगा one eight double two six three divide by sixty thousand जो आ रहा है थ्री पॉइंट जीरो थ्री एट। चार साल के लिए किस रेट पर ये पता नहीं, तो हम क्वेश्चन में पुत्र वापस जाएंगे और देखेंगे थ्री पॉइंट जीरो थ्री एट इनमें से कहां पर है। थ्री पॉइंट जीरो थ्री एट ये मिल गया जी, थ्री पॉइंट जीरो थ्री एट ये मिल गया, जिसके सामने रेट है बारह प्रतिशत का, यानी कि जो cost ऑफ कैपिटल है ना दैट इज ट्वेल्व परसेंट।
Cost ऑफ कैपिटल जो है क्वेश्चन में वो है 12%, ये देखिए लिखा भी है, as the annuity factor of 3.038 lies against the rate of 12%, it means the cost of capital पुत्र is 12%। तो बहुत ही बेहतरीन ये वाला पॉइंट भी। और लास्ट में चौथे पॉइंट में पूछा था NPV, that is simply the PVCI minus PVCO। Question में दोनों ही वैल्यूज आपके पास आ चुकी हैं, अब तो इनका डिडक्शन करेंगे, इनका डिफरेंस लेंगे 10,963, ये आपका पुत्र एनपीवी आ जाता है। I hope this is clear. काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है एग्जाम के नजरिए से। एक और धांसू क्वेश्चन हमने डाला है जी, question number 2, very very good question. सारे बच्चे मेरे साथ बने रहेंगे। क्वेश्चन कर डाला तो लाइफ झिंगा लाला, ऐसा कह लो कि इस चैप्टर, इस क्वेश्चन को करने से इस चैप्टर के कई सारे फंडे आपके सॉल्व हो जाएंगे। Alpha Limited is a manufacturer of computer पुत्र, it wants to introduce the artificial intelligence while making the computer, ठीक है। Estimated annual saving from introduction of AI, जो आप इंट्रोड्यूस करने जा रहे हो तो एआई का हम यूज करेंगे अपने कंप्यूटर को बनाते हुए, तो हमारे लिए जो फायदे होंगे वो ये हैं। Reduction of 5 employee with annual salary of 3 lakh each, 5 employ रखे हुए थे, एक एम्प्लॉय की 3 लाख सैलरी थी, तो पूरे साल का 15 लाख रुपए सेव हो गया। Reduction of rupee 3 lakh in the production delays caused by inventory problem, 3 lakh का लॉस था, ये भी नहीं होगा। Reduction in lost sales, lost sale मतलब पहले हम 2.5 लाख रुपए की सेल कर ही नहीं पाते थे, अब लेकिन ऐसा नहीं होगा, अब हम वो कर पाएंगे, तो 2.5 लाख का ये फायदा। और gain due to timely billing 2 lakh और 2 लाख का ये फायदा। तो आप सारे फायदों को अगर इकट्ठा करते हो, 15 दिन अठारह दो बीस दो बाईस, साढ़े बाईस लाख हो गया जी, twenty two and half lakh का फायदा आपको हो रहा है। Then it says purchase price of the system for installation of artificial intelligence is rupee 20 lakh. कहता 20 लाख रुपए का सिस्टम आएगा और इंस्टॉलेशन cost होगी 1 लाख की, तो टोटल 21 लाख रुपए का खर्चा हो गया। कहता 80% of the purchase price will be paid in the year of purchase. ध्यान दें, ध्यान दें, गलती बच्चे क्या करते हैं, कहते हैं 20 लाख प्लस 1 लाख टोटल 21 लाख, 21 लाख का 80% in the year of purchase and the remaining यानी कि 20% अगले साल में। ना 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 ना, ध्यान से सुनो भैया, उसने क्या बोला, 80% of purchase price, purchase price ये रहा, परचेज प्राइस 20 लाख का है, तो 20 लाख का 80% जीरो ईयर में और 20% फर्स्ट ईयर में। इंस्टॉलेशन cost के लिए उसने कुछ नहीं बोला, तो इंस्टॉलेशन cost पूरे की पूरी जीरो ईयर में ही आएगी। एक तो ये बढ़िया पॉइंट है। क्वेश्चन कहता है जो लाइफ है ना प्रोजेक्ट की वो 5 साल की है और स्ट्रेट लाइन बेस पर डेप्रिशिएट कर देना। हमें पता है जी 20 लाख का आपने लिया, 1 लाख का इंस्टॉलेशन cost, स्क्रैप वैल्यू अगर कोई होगी तो ठीक है, नहीं तो डिवाइड बाय आप 5 करना, उसने बोला एस एल एम बेस पर कर दो तो आपकी डेप्रिसिएशन आ जाएगी। अब यहां पर भी कई बच्चे कंफ्यूज होते हैं, कहते हैं नहीं 80% तो हमने in the year of purchase दिया, 20% तो अगले साल दिया, तो उसकी डेप्रिसिएशन अगले साल से लगाएंगे। अरे भाई आपने एसेट जब यूज करना स्टार्ट कर दिया, ए एस टेन चीख चीख कर कहते हैं प्रॉपर्टी प्लांट इक्विपमेंट का कि तभी से आपने डेप्रिसिएशन लगानी स्टार्ट करनी है, ये थोड़ी तुमने एसेट खरीद लिया, पेमेंट कर रहे हो 6 महीने के बाद लेट से, तो 6 महीने बाद डेप्रिशिएट करोगे। डेप्रिसिएशन के लिए उस पॉइंट का कोई लेना देना नहीं है, बच्चे इसमें भी गलती कराते हैं।
लेकिन कहता है जब आप ये सिस्टम चलाओगे ना, operation of this system will require two computer specialist with annual salary of पांच लाख पर पर्सन। तो पांच लाख गुना दो हमारा दस लाख रुपए का एक एक्सपेंस होगा जब हम ये सिस्टम इंट्रोड्यूस करेंगे। कहता जी इसके अलावा in addition to above the annual maintenance and operating cost पांच साल के लिए ये होगी। तो पहले साल, दूसरे, तीसरे, चौथे और पांचवें साल के लिए उसने आपको बता दिया जी इतने इतने रुपया खर्चा और होगा आपका। तो ये थी सेविंग्स, बेनिफिट्स थे और ये आपके खर्चे हो गए जी। एक तो दस लाख रुपए का ये हो गया, एक डेप्रिसिएशन आ जाएगी और तीसरा हो गया जी मेंटेनेंस। अब क्वेश्चन का जो पॉइंट है जिसके कारण धुएं उड़ते हैं बच्चों के, वो है ये maintenance and operating cost are payable in advance. ये सबसे जबरदस्त पॉइंट है। अगर ये पॉइंट ना लिखा होता तो क्वेश्चन बहुत ही आसान है, लेकिन इस पॉइंट के कारण थोड़ा सा टिपिकल चीज हो जाती है। कहता जी कंपनी का टैक्स रेट मैं सिखाऊंगा इसका कैसे करना है। कहता जी कंपनी का जो टैक्स रेट है ना पुत्र वो है thirty percent, required rate of return है यानी कि कट ऑफ रेट जिसको बोलते हैं पंद्रह परसेंट cost ऑफ कैपिटल है। और क्वेश्चन आपको ten percent, twelve percent, fifteen percent पर ईयर वन टू थ्री फोर के लिए वैल्यूज दे रहा है। Evaluate the project using the NPV and PI. तो आपको क्वेश्चन में एनपीवी और पीआई निकालने के लिए कहा है, दोनों ही दोनों ही टेक्निक्स के लिए you need PVCI and PVCU. तो ये दो चीज आपको चाहिए, उसके बाद आप ये कर परफॉर्म कर पाओगे, एनपीवी भी निकाल पाओगे, पीआई भी निकाल पाओगे। अब भाई हमारा रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न पंद्रह परसेंट, तो हमें मेनली इसी की आवश्यकता पड़ने वाली है। ठीक है, क्वेश्चन समझ में आ गया हमें। अब हम इसके उत्तर की तरफ चलते हैं। तो हमें सबसे पहले क्या करना होगा, जितने भी इनफ्लो आउटफ्लो हैं वो सभी पहचानने हैं, एक एक करते हुए आगे बढ़ते हैं पॉइंट्स को। सबसे पहले आगे जी बात किसकी पुत्र, हेलो हेलो, क्या मेरी आवाज, क्या मेरी आवाज? जी बिल्कुल मेरी आवाज आपके दिलों तक पहुंचती हुई। सबसे पहले डेप्रिसिएशन, आपने बीस लाख की चीज दी, एक लाख का इंस्टॉलेशन, टोटल हो गया इक्कीस लाख, पांच साल की लाइफ है तो ये आ गया जी चार लाख बीस हजार पर एनम का डेप्रिसिएशन। दूसरी बात, अगर मैं निकालना चाहूं प्रॉफिट का amount without maintenance and operating cost, उसको दो मिनट के लिए छोड़ दो क्योंकि वो पेबल इन एडवांस वाला पॉइंट है। उसके अलावा और सिर्फ मेंटेनेंस और ऑपरेटिंग cost ऐसी चीज है जो हर साल वेरी कर रही थी, बाकी सारी चीजें सेम थी। जैसे क्वेश्चन में अगर लेके जाऊं आपको वापस, उसने क्या बताया कि जी आपको सेविंग होगी हर साल की, एनुअल सेविंग, एंड हर साल सेम ही सेविंग होगी, कितने की, बाईस पचास की। उसने ये तो नहीं कहा ना पहले साल में इतना होगा दूसरे में इतना नहीं, तो ये पहले पांच साल का कॉमन सेविंग हो गया, यानी कि प्रॉफिट हो गया आपका। एक मिनट जी, हेलो, हाँ जी, there was some technical issue, कोई बात नहीं, रिजॉल्व। हम्म, तो बाईस लाख पचास हजार हर साल का सेम है। सिमिलरली जो cost है डेप्रिसिएशन एस एल एम है हर साल सेम है। आपकी जो दस लाख रुपए की सैलरी देनी है ये भी सेम है आपने नया सिस्टम आने के बाद, लेकिन ये वाला अमाउंट हर साल चेंज है। तो इसको दो मिनट के लिए छोड़कर बाकी सभी चीजों को पहले कंसीडर कर लेते हैं। ये लीजिए, ये लीजिए, ये लीजिए, मेरे साथ आ जाएंगे। हम्म, Hello, I am so sorry guys, there is some technical issue, हो सकता है वापस से आ जाए, लेकिन कोई दिक्कत नहीं, हमें मेन समझना है। आइए जी, तो हम कह रहे हैं कि सेविंग एक तो ड्यू टू एआई हो गई आपकी, जो हमने मार्क करी थी साढ़े बाईस लाख की, लेकिन ऐसा करने के लिए आपकी एक ऑपरेटिंग cost एक डेप्रिसिएशन लगा, तो नेट आपका जो बेनिफिट रह गया वो है आठ लाख तीस हजार का। एक चीज तो ये हो गई। दूसरी बात अब आती है जी पीवीसीओ की। हमने कहा जब क्वेश्चन पढ़ा कि एनपीवी करो या पीआई करो, दोनों के लिए आपको पीवीसीआई और पीवीसीओ चाहिए, तो पीवीसीओ कैसे निकलेगा? उसने बोला जी जीरो ईयर में हमारी परचेज cost जाएगी कितनी, जो भी टोटल परचेज का अमाउंट था बीस लाख, उसका अस्सी प्रतिशत यानी कि सोलह लाख रुपए। जीरो ईयर में जाएगी इंस्टॉलेशन cost कितने की, एक लाख की, और फर्स्ट ईयर में आपका जो परचेज प्राइस आधा बच गया कितना, बीस लाख रुपए का बीस परसेंट यानी कि चार लाख रुपए ये भी जाएगा। अब मेन बात क्या आ जाती है कि जब फर्स्ट ईयर में जाएगा, जब फर्स्ट ईयर में जाएगा तो आपका जो फर्स्ट ईयर का फैक्टर है वो आएगा यहाँ पर पंद्रह परसेंट रेट पर ईयर नंबर वन का पीवीएफ पॉइंट एट सेवन, जो कि क्वेश्चन में आपको दिया गया है। तो इस तरीके से आपका जो पुत्र पीवीसीओ बनेगा that will be twenty lakh forty, PVCO बनेगा that will be twenty lakh forty eight thousand. तो ये चीज हमने निकाल कर रख ली। अब रह गया पीवीसीआई। पीवीसीआई के लिए आपको एक तो चाहिए हर साल का प्रॉफिट जो कि इतना आ गया, इसके आगे की बात यहां करेंगे। तो कंप्यूटेशन ऑफ पीवीसीआई और कैश इनफ्लो दोनों यहां कर रहे हैं। कैश इनफ्लो मतलब without considering the time factor, और जब टाइम फैक्टर कंसीडर कर लेंगे तो प्रेजेंट वैल्यू उसकी निकाल लेंगे। अब क्योंकि यहां पर क्वेश्चन ने कहा कि आपकी मेंटेनेंस और operating cost payable in advance है, यानी कि ईयर वन का अमाउंट आप जीरो में पे करते हो, तो हमें यहाँ पर एक जीरो का कॉलम भी बनाना पड़ेगा। ये मेन बात आ गई क्वेश्चन की। तो हमने प्रॉफिट जो निकाला था हर साल में वो कॉपी कर लिया। सबसे पहले इसमें एक खर्चा हमने नहीं लिखा था, कौन सा, मेंटेनेंस एंड ऑपरेटिंग cost का। सबसे पहले इसे माइनस कर दो जी, हर साल का दो लाख एक अस्सी एक साठ एक चालीस एक बीस। कोई बच्चे नहीं कहे सर जीरो ईयर से माइनस करो, अरे यार जीरो ईयर में पेमेंट हो रही है, जीरो ईयर में सिर्फ पेमेंट हो रही है। पी एंड एल कब बनेगा, ईयर एंड पर। टैक्स का इंपैक्ट कब आएगा, ईयर एंड पर आएगा। पी एंड एल स्टार्टिंग में नहीं बनता ईयर के, पी एंड एल तो एंड में ही बनता है। तो अभी पेमेंट संबंधित बात नहीं हो रही, अभी खर्चे की बात हो रही है, ठीक है।
ये लीजिए। उसके बाद पुत्र आ जाता है, ये आ गया जी आपका ईबीटी, ये आ गया ईबीटी में मार्क कर रहा हूं, देखेंगे अर्निंग बिफोर टैक्स की वैल्यूज आपकी आ जाती है। उसमें से आपने माइनस किया जी टैक्स कितना, थर्टी परसेंट पर, ये थर्टी परसेंट पर आपने टैक्स माइनस कर दिया, क्वेश्चन में गिवन था, तो आपके पास आ गया ईएटी, ये आ गया जी आपका पुत्र अर्निंग आफ्टर टैक्स। उम्मीद करता हूं यहां तक क्लियर है अर्निंग आफ्टर टैक्स तक। इसमें आप क्या करेंगे, वापस अपना डेप्रिसिएशन एड बैक कर देंगे तो कैश इनफ्लो तो आ गया, प्लस आपने कर दिया जी डेप्रिसिएशन, जितना भी माइनस किया था सेम अमाउंट डेप्रिसिएशन का यहां हमने एड बैक कर दिया, जो कि चार लाख बीस हजार रुपए पर एनम पुत्र बनता है। ये भी क्लियर हो गया, ये भी क्लियर हो गया। उसके बाद आ जाता है पुत्र, अब मेन चीज जो है वो ये रही, जो मेन चीज है वो ये रही। मेंटेनेंस और ऑपरेटिंग cost का मैंने आपको क्या बोला कि जो टैक्स इंपैक्ट है उसके लिए आपको ईयर वन से ही चालू करना है। तो आपने ईयर वन टू थ्री फोर में माइनस किया मेंटेनेंस को और ऑपरेटिंग cost को, उसका टैक्स इंपैक्ट ले लिया। लेकिन क्या मेंटेनेंस और ऑपरेटिंग cost आपकी payable first second third fourth five है? नहीं, उसने कहा था इन एडवांस है, यानी कि फर्स्ट ईयर का जीरो में जाएगा, सेकंड ईयर का फर्स्ट में, थर्ड ईयर का सेकंड में, एक एक साल पीछे जाएगा। तो आप क्या करिए, आपने जो ये माइनस किया था इसको वापस एड बैक कर दो। पहले तो इफेक्ट नलीफाई हो गया इसका मेंटेनेंस ऑपरेटिंग cost का, हमने माइनस किया था same to same add back कर दिया। अब जो एक्चुअल में होना चाहिए, क्या होना चाहिए था, उसने बोला एडवांस में होगा तो सेकंड ईयर आपका फर्स्ट ईयर का जीरो में जाएगा, सेकंड ईयर का वन में, थर्ड ईयर का टू में, फोर्थ ईयर का थ्री में और फिफ्थ ईयर का फोर्थ में, इस तरह से हो गया। और आपकी आई जी फाइनल कैश इनफ्लोज की वैल्यूज। तो ये हमारे फाइनल कैश इनफ्लो बने जीरो ईयर में माइनस टू लाख, फिर वन टू थ्री फोर और फाइव ईयर में। पीवीएफ है पंद्रह प्रतिशत, तो उस रेट पर आपने फैक्टर्स जो क्वेश्चन में दिए वैल्यूज लिखी, मल्टीप्लाई किया तो आपके पुत्र पीवीसीआईज आ गए सारे। जब आपने इनका टोटल किया तो वैल्यू आती है twenty eight lakh eighty four thousand five hundred and fifty seven की। तो ये है हमारा पीवीसीआई और ये था जी हमारा पीवीसीओ बीस लाख अड़तालीस हजार का। जब एनपीवी निकालना है तो पीवीसीआई में से पीवीसीओ को माइनस कर दीजिए, वैल्यू आ गई जी eight lakh thirty six five five seven, क्योंकि पॉजिटिव है तो हम कह सकते हैं we may accept the project. और जब पीआई निकालेंगे तो पीवीसीआई डिवाइड बाय पीवीसीओ करेंगे, दोनों वैल्यूज हमारे पास है, ये आ गया जी वन पॉइंट फोर वन। अगर आपका पीआई वन से ज्यादा है, इसका सीधा सा मतलब है कि आप प्रोजेक्ट को एक्सेप्ट कर सकते हैं because PVCI is greater than PVCO. वही कंक्लूजन यहाँ पर लिखा गया, as NPV is positive and PI is greater than one, so Alpha Limited is advised to accept the project. आप इस प्रोजेक्ट को उत्तर एक्सेप्ट कर सकते हैं। तो बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है, मेंटेनेंस ऑपरेटिंग cost का पॉइंट बहुत जोरदार है। उसके अलावा we are having few MCQs as well, let us discuss these also पुत्र। कहता जी a capital budgeting technique which does not require the computation of cost of capital for decision making purpose. कहता ऐसी technique which does not require the computation of cost of capital. सीधी सीधी बात बोल रहे भाई, जहां पर आपको डिस्काउंटिंग रेट यूज नहीं करना, time value of money consider नहीं करनी, वो कौन सी टेक्निक होती है। कहता option one NPV, IRR, modified internal rate of return मतलब एमआईआरआर या फिर पे बैक पीरियड। तो करेक्ट उत्तर क्या है? Pay back period, because pay back period ऐसी टेक्निक है जो कि सीधा सीधा कैश फ्लोज को कंसीडर करती है, ये हर साल के कैश फ्लो को अलग रेट पर जज नहीं करती। तो इसका उत्तर है जी point number D. Question number चार क्या कहता है? कहता है जी अगर cut off rate of the project is greater than IRR, cut off rate का मतलब क्या है? आपका cost ऑफ कैपिटल। कहता है अगर भाई cost of capital greater than IRR है, इसका मतलब क्या हो भाई? मेरा प्रोजेक्ट कमा कर दे रहा है पंद्रह परसेंट, लेकिन लेट से बाहर वालों का रेट है एटीन परसेंट, मतलब मुझे cost खर्च करनी पड़ेगी एटीन परसेंट। तो आपको क्या लगता है प्रोजेक्ट एक्सेप्ट होना चाहिए इस सिनेरियो में? भाई बाहर वालों को देने एटीन परसेंट और ऐसे प्रोजेक्ट में पैसा लगा दो उनका जहां से सिर्फ पंद्रह परसेंट रिटर्न है, तो नेगेटिव हो गया, ऐसा थोड़ी एक्सेप्ट करेंगे। तो पूछ रहे वही में ऑप्शन वन, क्या एक्सेप्ट द प्रपोजल ना, रिजेक्ट द प्रपोजल हाँ, और देखते हैं आगे न्यूट्रल ना, wait for IR to increase and match the cut off rate. नहीं भाई इतना समय नहीं होता, इतना समय नहीं है। सीधी सीधी बात करो कि भाई जो भी गिवन फैक्ट है उसके बेस पर तो यही बनता है कि प्रपोजल हम रिजेक्ट कर देंगे, क्योंकि जितनी हम cost इनकर कर रहे हैं आईआरआर से उतना भी नहीं हम कमा पा रहे। प्रोजेक्ट का खुद का जो रेट ऑफ रिटर्न है वो cost ऑफ कैपिटल से काफी कम है हमारा। तो इस तरीके से ये वाला एमसीक्यू भी हमने सॉल्व कर लिया, ठीक है जी। तो ये भी हमारा डन हो गया कैपिटल बजटिंग। उम्मीद करता हूं इस सेशन से आपको नया डेफिनेटली जरूर कुछ सीखने को मिला होगा। तो मेरे साथ बने रहे नई नई नॉलेज के लिए। और फिर से याद दिला दूं, सेशन को लाइक नहीं किया तो लाइक कर देना और साथ में सब्सक्राइब करके बेल आइकन को कर दो प्रेस। नोट्स Telegram चैनल से मिल जाएंगे, ना कि सिर्फ इस सब्जेक्ट के बल्कि सभी सब्जेक्ट्स के नोट्स आपको मिल जाएंगे। तो Telegram चैनल को फटाफट से जाके जो है ज्वाइन कर लीजिए। मैं rahul garg इसी के साथ लेता हूं आपसे अलविदा, बाय बाय।